चलो तो अगला सवाल लेते हैं, जिसमें क्या है कि देखो ये वाला एंगल 37 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है ना, और ये साइड ए है, ये वाला साइड बी है, और ये कितना दिया हुआ है 12 मीटर। आपको फाइंड आउट करना है ए एंड बी। तो इसमें देखो सबसे पहली बात तो ये कि ये थीटा है तो थीटा के सामने वाला अपोजिट साइड और ये क्या एडजेसेंट साइड, ठीक है। तो बात करेंगे अगर ए निकालने के लिए और बी निकालने के लिए तो क्या मिलेगा आपको बताओ। सबसे पहले तो ये देखो कि ए है क्या, ए क्या है, बेस है। बेस किस में आता है, कॉस में। बी क्या है, हाइपोटेनस। हाइपोटेनस किसमें आता है, हाइपोटेनस साइन में भी आता है और कॉस में भी आता है। चलो तो सबसे पहले ए का बात करते हैं, तो क्या लिखेंगे, साइन थीटा बराबर आप क्या जानते हो, perpendicular upon hypotenuse and cos theta बराबर क्या जानते हो, बेस अपॉन हाइपोटेनस। अगर ए निकालना है आपको तो ए निकालने के लिए आपको इसको ही काम में लेना पड़ेगा। तो कॉस थीटा यानी cos thirty seven, cos thirty seven बराबर क्या लिखेंगे, बेस। बेस के लिए कौन है, ए। हाइपोटेनस कितना है, बी, हाइपोटेनस बी। अब देखो इससे नहीं निकल रहा है, अब ना हाइपोटेनस पता है ना आपको क्या पता है, बेस पता है, तो इसको काम में आप नहीं ले सकते। तब क्या करोगे आप, तो आप सीधा टेन ले लो, ठीक है ना। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, जानते हो सभी लोग, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अच्छा तो यहाँ पे अगर मैं लिखूं टेन थीटा बराबर परपेंडिकुलर कौन है, ट्वेल्व है, और बेस क्या है, ए है। अच्छा टेन थीटा की जगह पे कितना लिख सकते हो आप, थर्टी सेवन डिग्री, तो आप लिख दो थर्टी सेवन डिग्री। ए बराबर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व अपॉन क्या, टेन थर्टी सेवन डिग्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे thirty seven, tan thirty seven का वैल्यू कितना होगा, तो tan thirty sine thirty seven by cos thirty seven, sine thirty seven three by four और cos thirty seven four by three by five और फोर बाई फाइव यानी थ्री बाई फोर होगा। तो बारह बाई वन है ना इंटू टेन थर्टी सेवन का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर। इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये चार ऊपर चला जाएगा, ये चार बार में कैंसिल, यानी कितना वैल्यू आ गया सिक्सटीन, ठीक है ना। तो आपके पास कितना मिला, ए, ए का वैल्यू मिला सिक्सटीन। वैसे ही अब निकाल दो क्या, हाई, हाइपोटेनस, तो आप इसको काम में ले सकते हो। तो साइन थर्टी सेवन डिग्री बराबर परपेंडिकुलर यानी बारह ट्वेल्व और हाइपोटेनस आपका बी, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, आप इसको और एक लाइन लिख दो, थ्री बाई फाइव बराबर कितना, ट्वेल्व बाई बी, ये फोर टाइम में कैंसिल हो गया तो बी बराबर क्या हो गया, ट्वेंटी, ठीक है। यानी ये कितना बन गया आपका ट्वेंटी और ये कितना आ गया था सिक्सटीन, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग निकाल लिया करेंगे कोई भी साइड को। अब हम लोग पढ़ेंगे angle measurement in X Y coordinate, ठीक है। एक्स वाई कोऑर्डिनेट में हम लोग एंगल को कैसे मेजर करेंगे, इसको नोट करिए सब। चलो तो अब देखो angle measurement in X Y coordinate, है ना, अलग अलग कोऑर्डिनेट में हम लोग एंगल मेजर करेंगे और देखेंगे क्या होता है। ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये कोई वैल्यू है, ये कोई पॉइंट है, ठीक है, एक कोई कोऑर्डिनेट है जिसका नाम हम दे रहे हैं एक्स वाई, ठीक है। ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट है, इसमें वाई का वैल्यू है, इसमें एक्स का वैल्यू। इस वैल्यू को हमने एक्स कहा है और इस वैल्यू को मैंने क्या कहा, वाई कहा। तो एक्स और वाई दो वैल्यू मिला आपको। अब इन एक्स और वाई के वैल्यूज के हेल्प से हम लोग सभी को कैलकुलेट करेंगे। इससे पहले हम लोगों को ये लिख लेना पड़ेगा कि साइन थीटा बराबर आप क्या जानते हो। इस ट्रायंगल में अगर देखा जाए तो ये ट्रायंगल अगर ये थीटा है तो थीटा के सामने परपेंडिकुलर, यानी perpendicular upon hypotenuse y upon r, number एक, ठीक है। उसके बाद ठीक दूसरा क्या लिखेंगे, साइन के बाद कॉस, कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बराबर बेस यानी एक्स बाई हाइपोटेनस आर। उसके बाद टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाई और अपॉन एक्स। ये तीन चीजें आपके पास है। अब देखो इस क्वाड्रेंट, इसको बोलते हैं quadrant, first quadrant, second, third और फोर्थ। तो इस फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप देखो तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या मिल रहा है, एक्स का वैल्यू पॉजिटिव मिल रहा है कि नेगेटिव मिल रहा है, ऑब्वियसली पॉजिटिव। यहाँ पे इधर जा रहे हो ना तो इधर एक्स का वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, वाई का वैल्यू क्या है, नेगेटिव है, वाई का वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। तो दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव मिल गया। अगर यही आर अब इधर रहता, ठीक है ना, ये वाला आर इधर कहीं रहता तो उधर आप क्या देखते कि एक्स का वैल्यू इस साइड में इस क्वाड्रेंट में आने के बाद देखो इधर आ रहा है तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाता, नेगेटिव। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में एक्स का वैल्यू नेगेटिव होता और वाई तो देखो ऊपर है तो वाई तो पॉजिटिव ही रह जाता, ठीक है ना। उसी प्रकार से यहाँ पे देखो थर्ड में देखते हैं कि थर्ड में क्या हो रहा है। अगर इधर कोई आर खींच दो तो एक्स का वैल्यू देखो नेगेटिव मिलेगा इस डायरेक्शन में, और वाई का वैल्यू भी क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा, यानी एक्स और वाई दोनों क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। थर्ड क्वाड्रेंट में बस ऐसे समझो कि थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स और वाई दोनों क्या है, नेगेटिव, क्योंकि इधर भी ये नेगेटिव, ये भी क्या नेगेटिव। फोर्थ में आ जाते हैं तो यहाँ पे देखते हैं एक्स और वाई का वैल्यू क्या है, तो एक्स का वैल्यू इधर तो पॉजिटिव मिल रहा है क्योंकि राइट साइड में है तो ये पॉजिटिव हो गया, लेकिन वाई अभी भी क्या है, नेगेटिव है। तो चारों क्वाड्रेंट में मैंने ये कर लिया एक्स का वैल्यू कहाँ पे पॉजिटिव और एक्स का वैल्यू कहाँ पे नेगेटिव है। अब आगे देखते हैं कि क्या फर्क पड़ता है इस पॉजिटिव नेगेटिव से। अब देखो साइन थीटा, साइन बराबर क्या होता है, वाई अपॉन are. तो वाई यहाँ पे तो क्या है, पॉजिटिव, और आर तो ऑटोमेटिकली हमेशा पॉजिटिव होगा। क्यों? क्योंकि अगर वाई एक्स नेगेटिव भी हुआ या फिर वाई नेगेटिव भी हुआ तो उसका स्क्वायर जब होगा तो वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और पॉजिटिव का स्क्वायर रूट फिर क्या निकलेगा, पॉजिटिव। तो आर हर क्वाड्रेंट में क्या होने वाला है, पॉजिटिव होने वाला है। ओके, तो वाई पॉजिटिव है, आर हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, यानी साइन इसमें क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। क्लियर। उसी प्रकार कॉस का अगर बात करें तो एक्स पॉजिटिव, are तो पॉजिटिव है ही, यानी कॉस भी पॉजिटिव हो गया। टेन का बात करें तो टेन में वाई पॉजिटिव होगा और क्या होगा, एक्स भी पॉजिटिव होगा, तो वाई और एक्स दोनों के पॉजिटिव होने के कारण आपका टेन भी क्या मिला, पॉजिटिव मिला। यानी इसमें साइन कॉस टेन जब पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली सेक कॉसेक और कॉट भी क्या होगा, पॉजिटिव, क्योंकि इसका रेसिप्रोकल होता है वो, तो ये भी क्या मिलेगा आपको, पॉजिटिव मिलेगा। इस हिसाब से इस क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी trigonometric रेशियोज क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। ठीक, इसी बेसिस पे हमने कैलकुलेट किया। अब देखो सेकंड में आ जाओ, सेकंड में क्या है आपके पास, सेकंड में है कि साइन थीटा बराबर होता है वाई अपॉन are, ये वाई है तो वाई तो इसमें पॉजिटिव है, वाई देख लो पॉजिटिव, और आर तो हमेशा ऑटोमेटिकली पॉजिटिव होगा, तो साइन इसमें लो पॉजिटिव हो गया। चलो अब बात करते हैं कॉस का। तो कॉस में एक्स बाई are है, एक्स तो देखो नेगेटिव है, इधर एक्स क्या है नेगेटिव, तो नेगेटिव बाई क्या R positive, negative by positive negative, यानी कॉस हो गया नेगेटिव। चलो उसको नहीं लिखते। टेन को देख लो, तो टेन में क्या है वाई अपॉन एक्स, वाई तो पॉजिटिव लेकिन एक्स क्या नेगेटिव, यानी पॉजिटिव बाई नेगेटिव क्या होगा नेगेटिव, यानी टेन भी क्या हो गया नेगेटिव। और जब टेन नेगेटिव हो गया तो कॉट भी नेगेटिव, सेक कॉस नेगेटिव हो गया तो सेक भी नेगेटिव, तो बच कौन गया साइन और कॉसेक, यानी साइन और कॉसेक क्या होगा इस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होगा। तो इसको हम लोग साइन थीटा और कॉसेक थीटा इसमें क्या होगा पॉजिटिव होगा। अब आ जाता है थर्ड पे। थर्ड में देखो दोनों नेगेटिव है, थर्ड में दोनों नेगेटिव है, तो यहाँ पे देखिए साइन थीटा बराबर क्या होता है वाई अपॉन आर, वाई क्या है नेगेटिव, आर क्या रहेगा हमेशा पॉजिटिव, तो नेगेटिव बाई पॉजिटिव क्या होगा साइन तो हो गया नेगेटिव। कॉस के लिए बात करो तो कॉस में क्या होता है एक्स बाई are, तो एक्स क्या है नेगेटिव, are हमेशा पॉजिटिव, तो ये भी नेगेटिव आ जाएगा। अब तीसरे में आ जाओ टेन, टेन बराबर क्या होता है वाई अपॉन एक्स, वाई भी नेगेटिव और एक्स भी नेगेटिव, नेगेटिव बाई नेगेटिव क्या हो जाएगा पॉजिटिव। अब जब टेन पॉजिटिव हो गया तो कॉट भी क्या होगा पॉजिटिव होगा, यानी टेन और कॉट दोनों क्या है इसमें पॉजिटिव आ गए। अब देखो चौथे क्वाड्रेंट में आ जाओ, चौथे क्वाड्रेंट में क्या मिलेगा कि साइन बाई साइन बराबर होता है वाई अपॉन एक्स, तो वाई क्या है नेगेटिव, यानी चौथे क्वाड्रेंट में वाई नेगेटिव है, इसलिए साइन भी क्या हो जाएगा नेगेटिव हो जाएगा। अच्छा कॉस का बात कर लेते हैं, तो कॉस में क्या है एक्स, एक्स तो पॉजिटिव है, आर हमेशा पॉजिटिव, तो कॉस क्या होगा इसमें पॉजिटिव। जब कॉस पॉजिटिव हो गया तो और कौन, सेक भी पॉजिटिव हो जाएगा। तो कौन कौन मिला पॉजिटिव, देखो पहला क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव, दूसरा में साइन, और साइन अगर हो गया तो कॉसेक भी, तीसरे में टेन, चौथा में कॉस। अगर इसको आप ये देखो फिर से बनाने का कोशिश करो तो क्या मिलेगा, यहाँ पे मिल रहा होगा, आप देख रहे होंगे कि सर इस क्वाड्रेंट में ना कॉस मिला पॉजिटिव, यानी सी, इसमें सभी लोग मतलब ऑल, इसमें साइन और इसमें टेन। तो इस इसमें ना एक ट्रिक बनाया गया जिसका नाम हम लोग ने दिया cast rule, C A S T. चौथे क्वाड्रेंट से शुरू करना है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना है, तो C A S T, C का मतलब कॉट नहीं कहना, यहाँ पे कॉस है, कॉस ऑल साइन टेन, ऐसे करके सभी के सभी क्या होते हैं पॉजिटिव होते हैं। तो आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो कि कौन सा trigonometric ratio किस क्वाड्रेंट में जाके पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। क्लियर है? अच्छा अब क्वाड्रेंट का मतलब क्या, जीरो से 90 डिग्री तक फर्स्ट क्वाड्रेंट है, 90 से 180 तक सेकंड, 180 से 270 तक थर्ड, थर्ड 270 से थ्री सिक्सटी तक फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो ऐसे करके हम लोग कैलकुलेट करते हैं किसको, क्वाड्रेंट को, और ये भी चेक कर लेते हैं कि किस क्वाड्रेंट में कौन सा trigonometric ratio पॉजिटिव होगा और कौन सा trigonometric ratio नेगेटिव होगा। ठीक है, इसको नोट करें, उसके बाद आगे बात करते हैं हम लोग। चलो <clears throat> तो अब देखते हैं कि जब अगर कोई भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन में जो एंगल हो उसका वो 90 डिग्री से बड़ा होगा तब क्या करेंगे। ठीक है, तब उसको कैलकुलेट करने के लिए एक रूल है हमारे पास। ठीक है, क्या है कि कोई भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन है उसको इस फॉर्म में पहले लिखना होगा, एन पाई प्लस थीटा या एन पाई माइनस थीटा के फॉर्म में।
ठीक है ना। और उसके बाद यहाँ पे प्लस माइनस आपको लगाना होगा। प्लस माइनस ये कैसे लगाएंगे आगे हम लोग बात करेंगे। प्लस माइनस ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन और थीटा, ये जो थीटा प्लस माइनस में होगा ना, ये थीटा यहाँ पे जम करके आ जाएगा, यही वाला थीटा होता है। और ये ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन ये वाला होता है। प्लस माइनस जो आने का बेसिस होगा, ये बेस होगा कास्ट रूल के ऊपर, ठीक है। अभी हम लोग सॉल्व करेंगे तो उसको क्लियर ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे। ये प्लस माइनस जो आएगा वो किसके बेसिस पे आएगा, कास्ट रूल के बेसिस पे आएगा, ठीक है। जैसे एज फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोला जाए कि आप निकालो साइन क्या वन एट्टी, नहीं वन एट्टी नहीं, वन ट्वेंटी डिग्री, नाइन्टी डिग्री से बड़ा है तो मुझे तो 90 डिग्री तक पता है ना, 90 के बाद हमें नहीं बताया गया, तो 90 के बाद नहीं बताया गया तो क्या करेंगे, इसको ऐसा लिखा जा सकता है ना, साइन पाई माइनस या 180 degree minus 180 degree minus 60 degree, ठीक है। तो साइन यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, अब देखो क्या बताया था मैंने, n pi, n pi plus minus theta, तो प्लस भी हो सकता है और माइनस भी हो सकता है, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली थीटा लिख दो, ठीक है। तो 60 डिग्री थीटा की जगह पे 60 डिग्री लिख दिया। अब देखो कि ये 120 डिग्री, चलो आ जाओ, प्लस लगाना है इसके पीछे कि माइनस लगाना है, तो यहाँ पे देखना ये वाला है 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री, तो जो 120 है ना वो कहाँ लाई कर रहा है, तो 90 से बड़ा होगा और 180 से छोटा होगा, यानी इसमें साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है। आपको बताया था इसमें सी ए एस टी, तो इसमें साइन क्या है, पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे प्लस, ठीक है, प्लस साइन 60 डिग्री। अब कितना हो गया ये वैल्यू, साइन 60 का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू, तो यानी साइन 120 का वैल्यू कितना हो गया, साइन 120 का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। आगे और सवाल लेते हैं दूसरा, जैसे देखो अपने पास आ गया मान लो साइन 210 डिग्री, ठीक है, तो साइन 210 डिग्री हो गया, तो साइन 210 डिग्री के लिए क्या करेंगे, साइन इसको क्या लिखा जा सकता है, 210 को लिख के बताओ सब लोग। तो साइन को लिखेंगे आप 210 को साइन 180 डिग्री प्लस 30 डिग्री लिख सकते हैं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिख दिया। उसके बाद क्या करो, साइन 180 डिग्री, 180 का वैल्यू तो हमको कुछ करना नहीं है, जो थीटा आता है वो थीटा लिख देते हैं, साइन 30 डिग्री हो गया। अब साइन के पहले आपको प्लस और माइनस का साइन लगाना, आप क्या लगाओगे, प्लस लगाओगे या माइनस लगाओगे? तो ध्यान दीजिए ये 210 डिग्री है, 210 डिग्री है, 210 डिग्री में साइन कहाँ पे चला जाता है, यहाँ तो 180 है, 180 के बाद ये 270 है, तो कहीं ना कहीं थर्ड क्वाड्रेंट में, यानी साइन क्या है, नेगेटिव है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव हुआ तो यहाँ पे माइनस लगा दिया मैंने, और साइन 30 का वैल्यू होता है वन बाई टू, तो यहाँ पे माइनस वन बाई टू, ये वैल्यूज आ गए, ठीक है। इतना नोट करो, उसके बाद कुछ सवाल लेते हैं हम लोग। चलो तो सवाल लेते हैं। सवाल क्या है, साइन 240 डिग्री फाइंड आउट करना है आपको, तो कैसे करेंगे साइन 240 डिग्री के लिए, तो आपको साइन 240 डिग्री इसको 180 प्लस प्लस माइनस के फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो साइन 180 डिग्री प्लस कितना लिख सकते हो आप, 60 डिग्री, इसको ऐसा लिखा जा सकता है, ठीक है। अब क्या बताया था मैंने आपको कि जो भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन है उसको रहने देना और जो थीटा के जगह पे आएगा उसको लिख देना, लेकिन यहाँ पे अब ज़रूरत पड़ेगा आपको एक साइन का, और ये साइन हम लोग लेते हैं कास्ट रूल से, ठीक है। तो सी ए एस टी, ये वाला first second third fourth, 180 degree यानी 240 किसमें है, 180 के बाद है, तो यानी थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, नेगेटिव होता है, यानी आप यहाँ पे नेगेटिव साइन लगाओगे। और साइन 60 का वैल्यू कितना होता है आप जानते हो, साइन 60 का value root three by two, तो माइनस कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ये आ गया आपका आंसर। उसके बाद है कितना, टेन वन फिफ्टी डिग्री, तो टेन वन फिफ्टी डिग्री पे आ जाओ, तो टेन वन फिफ्टी बराबर क्या लिखोगे आप, tan one eighty degree minus thirty degree, ये लिखा जा सकता है। अब क्या करें, <clears throat> 150 डिग्री को अगर आप देख रहे हो तो ये सेकेंड क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में टेन क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे आपको नेगेटिव साइन लेना पड़ेगा। टेन क्या लिखोगे, 30 डिग्री, अब क्या हो गया माइनस टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है, tan thirty sine by cos है ना, तो कितना हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, और ये कितना माइनस में, क्लियर। तो ये आपका टेन थर्टी का वैल्यू है ना। अब तीसरा आ जाता है कॉट 300, कॉट 300, तो कॉट 300 में क्या करोगे, कॉट 300 को आप लिख सकते हो कॉट, इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है, या तो 360 माइनस ये कर दो, ठीक है, कोई दूसरा रास्ता क्या है आपके पास, 270 प्लस वो कर सकते हो, है ना, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप लिख दो सीधा कॉट 360 डिग्री माइनस 60 डिग्री, ठीक है ना। और तो इसको क्या लिखेंगे, कॉट कितना हो जाएगा 60 डिग्री। अब सवाल यह है कि किस क्वाड्रेंट में जाएगा ये, तो 300 डिग्री है, तो देखो यहाँ से यहाँ पे 180, 180 वो 270, 270 से तो बड़ा है 300, और 360 से छोटा है, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, कॉस पॉजिटिव होता है, कॉट नहीं होता है, याद रखना। तो कॉस पॉजिटिव कॉट नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे लगा दिया मैंने माइनस, और कॉट 60 का वैल्यू वहाँ पे पुट करेंगे आंसर आ जाएगा, माइनस के साथ कॉट 60 का वैल्यू आप पुट कर देते हैं, आंसर आ जाता है। अब नेक्स्ट जो है आपके पास tan two seventy degree, sorry sine two seventy degree, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा साइन 270 डिग्री। अब इसके लिए क्या करना होगा, आपके पास दो रास्ते हैं, या तो आप 180 प्लस 90 कर दो या फिर 360 माइनस 90 कर दो। इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है, दोनों तरीकों को मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। एक लिखा जा सकता है साइन 180 डिग्री प्लस कितना 90 डिग्री, एक तरीका तो ये हो गया। और दूसरा तरीका क्या है इसको लिखने का, दूसरा तरीका है साइन 360 डिग्री माइनस 90 डिग्री, ठीक है। अब ध्यान दीजिए साइन 180 डिग्री प्लस 90 डिग्री, इसको आप क्या लिखोगे, साइन 90 डिग्री, है ना, और इसको क्या लिखोगे, साइन 90 डिग्री। अब सवाल ये आता है कि इसमें हमको किसके बेसिस पे लेना है इसके प्रीफिक्स वाला जो साइन होता था, यहाँ पे प्लस लगेगा माइनस लगेगा, ये किसके बेसिस पे लेना है? तो चलो देखते हैं, ध्यान दीजिए। ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये है आपके पास ऑल, इसमें साइन, इसमें टेन, इसमें कॉस। अब देखिए अगर आपने लिखा है 180 प्लस 90 डिग्री, ठीक है, यानी आप इसमें से कुछ ऐड कर रहे हो तो इसमें आप इस वाले क्वाड्रेंट को कंसीडर करोगे, क्योंकि आप 180 में कुछ ऐड कर रहे हो तो 180 के बाद अगर कुछ ऐड होगा तो इस क्वाड्रेंट में एंटर करेगा, इसका मतलब आप थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहे हो, इसका मतलब आप क्या लिखोगे यहाँ पे माइनस साइन 90 डिग्री, और साइन 90 का वैल्यू कितना होता है वन, तो माइनस वन। अब इसमें आ जाओ साइन 90, अब अगर आपने 360 में कुछ घटाया है तो वो इस क्वाड्रेंट में माना जाएगा, है ना, इस क्वाड्रेंट फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट में भी साइन क्या होता है, निगेटिव होता है, यानी साइन 90 डिग्री माइनस कितना हो गया, वन हो गया। तो ये इस प्रकार से आप इसका वैल्यू निकाल पाओगे। ये जो है ये चौथा सवाल बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान से समझें, ठीक है, इसमें समझने वाली एक बात है क्या होता है, सब लोग नोट कर लिया होगा सब लोगों ने। अब देखो चौथे पे आते हैं, चौथा क्या कह रहा है, चौथा कह रहा है ना कि जो टेन है, टेन टू सेवेंटी डिग्री है, तो उस टेन टू सेवेंटी को भी दो तरीके से लिखा जा सकता है। एक तो लिखा जा सकता है tan one eighty degree plus ninety degree number एक, और दूसरा लिखा जा सकता है tan three sixty degree minus ninety degree, ठीक है। तो इन दोनों तरीकों में ध्यान देंगे सब लोग। One eighty degree plus ninety degree है, फिर वही बात पिछला वाला बात कि किस क्वाड्रेंट में माना जाएगा, तो उसी क्वाड्रेंट में माना जाएगा जो जिसमें प्लस किया जा रहा है उसके आगे वाला, अगर माइनस किया जा रहा है तो उसके पीछे वाला। जैसे 180 के बाद अगर ये इसको आप कह रहे हो तो इसको माना जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट में, किस क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में। और इसको अगर लेंगे तो 360 से घटा रहे हो तो इसको मानेंगे, मानोगे आप फोर्थ क्वाड्रेंट में। अब देखिए ध्यान से क्या होता है, यहाँ पे आप क्या लिखोगे टेन नाइन्टी डिग्री और tan ninety degree C A S sorry C A S T, तो इसके हिसाब से तो टेन पॉजिटिव हो गया है ना, तो टेन पॉजिटिव हो गया, टेन नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है टेन जीरो जीरो, तो टेन नाइन्टी का वैल्यू इन्फिनिटी है ना, तो यहाँ पे इन्फिनिटी आ गया, प्लस इन्फिनिटी। अब इसमें बात करें तो 360 में अगर कुछ घटाया गया है, इसका मतलब ये फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो इसको कंसीडर किया जाएगा किसमें, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे टेन नाइन्टी डिग्री, लेकिन फोर्थ क्वाड्रेंट में टेन क्या होता है नेगेटिव, तो यहाँ पे माइनस इन्फिनाइट हो गया। अब एक ही वैल्यू के लिए दो, एक ही trigonometry फंक्शन के एक एंगल पे दो वैल्यू तो एग्जिस्ट कर नहीं सकता, यानी 270 पे या तो प्लस इन्फिनिटी होगा या तो माइनस इन्फिनिटी होगा, ये तो पॉसिबल नहीं है ना कि दोनों वैल्यू, दोनों वैल्यू एग्जिस्ट करे। तब अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि जब भी ऐसा सिचुएशन आए तो ये जो मैंने 180 डिग्री से ऐड किया 90 डिग्री, तो ये एक्चुअल में 270 डिग्री को नहीं बता रहा है, ये 270 से जस्ट पहले को बता रहा है, तभी तो आपने थर्ड क्वाड्रेंट में कंसीडर किया इसको, ठीक है। और अगर आप वन, थ्री सिक्सटी में से 90 को घटा रहे हैं तो और इस क्वाड्रेंट को कंसीडर कर रहे हैं, इसका मतलब ये 270 नहीं, 270 से जस्ट बाद वाले वैल्यू को गेन कर रहा है। तो ये जस्ट बाद क्या हो जाता है, इन माइनस इन्फिनिटी हो जाता है और जस्ट पहले प्लस इन्फिनिटी रहता है। जस्ट पहले देखो 270 से जस्ट पहले ये प्लस इन्फिनिटी रहता है और 270 के जस्ट बाद माइनस इन्फिनिटी होता है और बहुत माइनर से एंगल के चेंज के कारण यहाँ पे बहुत बड़े वैल्यू में चेंज आ जाता है, टेन के साथ ऐसा होता है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में नोट थे, उसमें बहुत सारा बात लिखा हुआ भी है, अगर आपको समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो फिर से देखो क्या कह रहे हैं। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि ये जो पॉइंट है ना, ये अगर 180 में से कुछ ऐड करते हो तो इस क्वाड्रेंट में कंसीडर कर रहे हो, और इस क्वाड्रेंट में तभी तक है जब तक वैल्यू 270 से पीछे है। तो अगर आपने इस क्वाड्रेंट को कंसीडर किया है, मतलब हो ना हो ये 270 से थोड़ा पीछे है, ठीक है, 270 को अप्रोच तो कर रहा है, टेंस टू 270 है बट 270 नहीं है। ठीक उसी प्रकार अगर 360 में से आपने माइनस किया है 90, तो वो 270 को नहीं बल्कि अगर फोर्थ क्वाड्रेंट आप कंसीडर कर रहे हो, जैसे यहाँ पे आपने फोर्थ क्वाड्रेंट कंसीडर किया तो फोर्थ क्वाड्रेंट कंसीडर कर रहे हो तो वो फोर्थ 270 को नहीं 270 से जस्ट बाद वाले वैल्यू पे वो बता रहा है उस टेन का वैल्यू, ठीक है। तो इस हिसाब से टेन का जो वैल्यू आता है ये 270 से जस्ट पहले का, ये 270 से जस्ट बाद का है, नोट कर लें इसको। तो अब हम लोग बात करेंगे ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ का, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला जो आइडेंटिटी होता है sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। ये अपने टेंथ क्लास में इसको प्रूव भी किया होगा, है ना, और अगर नहीं किया है तो फिर आपको मैथ्स में मिलेगा प्रूफ करने के लिए, और ऐसे आपको ज़रूरत भी नहीं है, आप इसको डायरेक्टली याद रख सकते हो, ठीक है। तो sine square theta plus cos square theta is equal to one, उसी से देखो ये वाला आया है, कैसे आया है, तो आप इसको ना डिवाइड कर दो, किससे, तो कॉस स्क्वायर थीटा से पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर दो। तो जब कॉस स्क्वायर तो sine square by cos square क्या हो जाएगा, tan square, cos square by cos square one हो जाएगा, तो वन प्लस टेन स्क्वायर बराबर वन बाई कॉस स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर। तो मैंने इसको क्या किया है, इस पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर दिया किससे, कॉस स्क्वायर थीटा से, तो ये आ गया। अगर साइन स्क्वायर थीटा से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा। तो आप इसको और क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो sec square theta minus tan square theta बराबर वन। अब इस फॉर्म में आपने पढ़ा होगा पिछले क्लास में। और इसको क्या लिख सकते हो आप, ये हो जाएगा cosec square, actually cosec square, है ना। तो इसमें जब आप साइन स्क्वायर से जब डिवाइड करोगे ना, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा वन, और cos square by sine square क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर, और वन बाई साइन स्क्वायर बराबर कॉसेक स्क्वायर। अब इसको और कैसे लिख सकते हो, तो cosec square theta minus cot square theta बराबर कितना होगा, वन, ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। उसके बाद आता है sine A plus minus B बराबर क्या होगा, जैसे sine plus sine A plus minus B है, अगर यहाँ पे प्लस तो यहाँ पे प्लस लगाना है, यहाँ पे माइनस तो यहाँ पे माइनस, तो साइन ए प्लस बी बराबर sine A into cos B plus cos A into sine B. अगर बीच में प्लस है देखो तो यहाँ पे मैंने प्लस लगाया, यहाँ अगर माइनस है तो यहाँ पे क्या लगाया मैंने, माइनस में लगाया। अब देखो दूसरे में आ जाओ, कॉस ए प्लस बी बराबर क्या होगा, तो देखो अगर कॉस ए प्लस बी पूछा है तो बीच में क्या होगा, माइनस होगा। कॉस ए प्लस बी बराबर होता है cos A into cos B minus sine A into sine B, cos A into cos B minus sine A into sine B. अगर यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, ठीक है। ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद टेन ए प्लस बी या टेन ए माइनस बी बराबर क्या होगा, देखो अगर यहाँ पे प्लस है तो यहाँ भी प्लस, ठीक है, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस, लेकिन अगर यहाँ पे प्लस है तो नीचे क्या होगा, माइनस होगा, वन माइनस। अगर यहाँ पे प्लस है तो नीचे क्या होगा, माइनस, और यहाँ पे अगर माइनस है तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस। तो देखो टेन ए प्लस बी बराबर क्या होता है, tan A plus tan B divided by one minus tan A into tan B. और अगर टेन ए माइनस बी पूछा है तो टेन ए माइनस बी बराबर tan A minus tan B divided by one plus tan A into tan B, ठीक है। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Physics के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये बहुत ज़्यादा यूज हम लोगों को नहीं आएगा। अब तीसरा जो है, अब इसी में से देखो, इन्हीं सब में से अगर यहाँ पे ए और बी दोनों को बराबर कर दो, ठीक है, और ए बराबर बी बराबर थीटा अगर मान लिया मैंने, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे साइन टू थीटा हो जाएगा। तो साइन टू थीटा बराबर क्या होता है, two sine into cos theta. देखो यहाँ पे वैल्यू पुट करके रखो, है ना, तो क्या मिलेगा, साइन यहाँ पे थीटा रखोगे यहाँ पे, तो साइन क्या हो जाएगा, sine theta into cos theta, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos theta into sine theta, है ना। तो देखो दोनों तो ऐड कर, कर, कर देंगे दोनों, तो क्या हो जाएगा, two sine into cos sine two theta बराबर साइन कॉस टू थीटा बराबर क्या होगा, यहाँ पे पुट करो, देखो कॉस टू थीटा बराबर क्या होगा, तो यहाँ पे देखो क्या आ जाता है, कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि यहाँ भी थीटा यहाँ भी थीटा, तो कॉस स्क्वायर थीटा, और यहाँ भी थीटा यहाँ भी थीटा, साइन स्क्वायर थीटा, तो cos square theta minus sine square theta हो जाता है। ओके, अब <clears throat> इसी चीज़ को cos square theta minus sine square theta को क्या लिखा जाता है, two cos square theta minus one. कैसे, तो साइन स्क्वायर थीटा को आप बदल दो one minus cos square theta में, तो वन माइनस जो minus cos square theta put करेंगे तो ये पता है माइनस बाहर निकल के ब्रैकेट से बाहर प्लस में हो जाएगा, तो ये जुड़ जाएगा, तो two cos square theta minus one. आपको कुछ नहीं करना है, साइन को, साइन का वैल्यू पुट कर देना है कॉस के फॉर्म में। उसी प्रकार कॉस का वैल्यू पुट करेंगे साइन के फॉर्म में तो ये आ जाएगा टेन टू थीटा बराबर, यहाँ फिर से थीटा थीटा पुट करो तो टेन टू थीटा बराबर, यहाँ पे सबका वैल्यू पुट करो तो ये two tan theta divided by one minus tan square theta आ जाएगा। तो ये, ये सभी फॉर्मूले आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप आसानी से सवाल को बना पाएंगे आगे चल के, अदरवाइज आपको बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो बेहतर यही है कि आप तीन चार बार इस फॉर्मूले को कॉपी पे दोबारा नोट करें, दोबारा नोट करें और पढ़ने का कोशिश करें, ठीक है ना, ये याद हो जाएगा, बहुत हार्ड नहीं है, बहुत आसान सा सब फॉर्मूला। क्लियर है सभी को? अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, ग्राफ पढ़ेंगे साइन और कॉस का। ओके चलो, <clears throat> तो y बराबर साइन थीटा का मैंने ग्राफ, मुझे ग्राफ बनाना है। तो ये देखो क्या किया मैंने, एक जो एक्स एक्सिस पे मैंने थीटा ले लिया है, ठीक है, और वाई एक्सिस पे साइन थीटा का वैल्यू लिया गया है, यानी साइन थीटा का क्या वैल्यू होगा। अब देखो अगर जीरो का बात करें तो आप, आपको कुछ करना नहीं है, अगर आपको वैल्यू आता है साइन का, ठीक है, जीरो थर्टी फोर्टी फाइव ऐसे करके सभी का वैल्यू आता है, तो आप पुट करते जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपको ये कर्व लाइन मिल जाएगा, ठीक है। जैसे अगर आप सोचो कि साइन नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है, वन, तो मैंने ये ले लिया एक point one, sine one ninety फिर से कितना हो जाता है जीरो, तो ये मिला। तो आप इसको सीधा भी मिला सकते थे, फिर सीधा आपने क्यों नहीं मिलाया, सीधा लाइक this, ठीक है, ऐसा भी कर सकते थे। ऐसा आपने क्यों नहीं किया सर, ये आपने कर्व लाइन से क्यों मिलाया? तो जब आप 30 का वैल्यू 1.1 बाई टू लोगे, 45 का वन बाई रूट टू लोगे, 60 का रूट थ्री बाई टू लोगे, तो आपको ऑटोमेटिकली ये कैसा कर्व से मिलाना पड़ेगा, अदरवाइज स्ट्रेट लाइन से नहीं मिलेगा। तो ये कर्व से मिलता है, ठीक है। और ख़ास बात ये है साइन का ग्राफ में कि ये क्या होता है, सिमेट्रिक ग्राफ होता है। जैसे देखो जो 30 का वैल्यू है वही किसका वैल्यू होगा, 150 का वैल्यू होगा। जो 60 का वैल्यू है वही किसका वैल्यू होगा, 120 का वैल्यू होगा। तो ये सिमेट्रिक ग्राफ होता है। सिमेट्रिक होने के कारण आप वैल्यू भी आसानी से फाइंड आउट कर पाते हो, ठीक है। जैसे अगर आपको 30 60 का पता है, 0 30 60 का पता है, तो आप 120 150 का आसानी से निकाल सकते हो। इधर भी वही बात होगा, है ना, इधर भी ये देखो ये भी सिमेट्रिक होता है। अच्छा ये क्या चीज़ आ गया सर, 180 के बाद 210 अगर है ना ये, तो 210 है ना, तो इधर से आप 30 डिग्री माइनस आ जाओ तो कितना हो जाएगा ये 330, यानी 210 और 330 का वैल्यू क्या होगा, सेम होगा। तो ऐसे करके हम सिमेट्रिक वैल्यू को निकाल सकते हैं। और ये देखो ग्राफ है किसका, साइन का। साइन का ग्राफ कैसे शुरू होता है, याद रखना साइन का ग्राफ हमेशा जीरो से स्टार्टिंग होगा और ऐसे आप कर दो सीधा। अच्छा कहाँ पे मैक्सिमाइज होता है ये, 90 डिग्री पे। ये कितना होना चाहिए, ध्यान दीजिए कितना होना चाहिए, 270 डिग्री पे माइनस में चला जाता है और 90 डिग्री पे क्या हो जाता है प्लस में, 180 पे कहाँ चला गया जीरो में, और 360 में फिर से कहाँ चला गया जीरो में, ठीक है। तो ये वैल्यू पुट करके बस मैंने बनाया, ये इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बता, बस आसानी से आप इसको बना सकते हो। और कॉस में क्या होगा, कॉस जीरो का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, आप जानते होंगे कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है। इसका मतलब ये ग्राफ कहाँ से शुरू होगा, वन से, और बाकी सारा नेचर इस ग्राफ का भी क्या है, सेम है, ठीक है। देखो जैसे कॉस जीरो वन, ठीक है, कॉस नाइन्टी कितना होता है जीरो, आप चेक कर लो एक बार। उसके बाद कॉस 90 के बाद कितना आएगा, कॉस जीरो जीरो नाइन्टी, उसके बाद 180, कॉस 180 कितना होगा माइनस वन, तो ये देखो यहाँ पे माइनस वन है, ये क्या है प्लस वन है। उसके बाद 180 के बाद कितना आएगा 270, 270 कितना हो जाएगा फिर से जीरो, 90 पे जीरो आया था, फिर 270 पे जीरो आया, फिर चले जाओ 360 पे कितना हो जाएगा प्लस वन, ये देखो ये प्लस वन। तो ये ग्राफ हो गया किसका, कॉस का। अगर बात करें तो ये 90 डिग्री है, ये 180 डिग्री है, है ना, ये कितना है 270 डिग्री है, और ये कितना है 360 डिग्री है। तो ये वैल्यूज आपको मिलता है किसमें, कॉस थीटा में। और कॉस का ग्राफ कुछ ऐसा, अगर आप इसको और आगे बढ़ाना चाहते हो तो ये ऐसा बनेगा कुछ, ये बस है, ये भी साइन के ग्राफ के जैसा ही, लेकिन साइन का ग्राफ जीरो से शुरू हो रहा था और ये ग्राफ कहाँ से शुरू होगा, वन से, प्लस वन से शुरू होगा, और बाकी दोनों का नेचर हर जगह क्या है, सेम है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जितना भी trigonometry पढ़ना था अपने Physics के लिए एलेवेंथ क्लास में, वो हम लोगों ने पूरा कर लिया है। आप इसको दो तीन बार ज़रूर देखेंगे सबको, उसके बाद क्लियर कर लेंगे, और जो भी डिस्क्रिप्शन में नोट है उसको आप अपने कॉपी में नोट आउट कर लेंगे, ठीक है। Thank you very much. और अगर अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो इसको आगे भी कंटिन्यू करें और ढंग से पढ़ाई करें। धन्यवाद।